बसकार बच्चो आप से बच्चो का हमारे चिनल पर स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्छा दसबी की गडित का अध्याय आठ चेप्टर एट त्रिकोन मीती का परिचय में आपको पढ़ाने वाला हूँ इसका आज हम एक्जामपल नंबर चार पढ़ेंगे और बहुती अच्छे तरीके से हम पढ़ेंगे एक्जामपल चार उधारन चार यहाँ पर हमें क्या कह रहा है यदि समकोन तिर्भुज A, B, C में जिसका कोन B समकोन है एक समकोन तिर्भुज दिया गया है और समकोन B यहाँ पर क्या है आपका समकोन है कोन B समकोन है और यदि तेन A का मान एक हो तेन A बराबर तेन A का मान यहाँ पर हमें एक दिया हो तो सत्यापित कीजिए कि सिद्ध करना है हमको 2 sin A into cos A बराबर एक होता है हमको यहाँ पर यह सिद्ध करके लेके आना है हमको यहाँ पर य सराले आप यहाँ पर देख सकते हो समकोन तिर्भुज ABC की बात हो रही है तो यहाँ पर हमने एक चितर बना लिए तिर्भुज ABC समकोन तिर्भुज ABC यहाँ पर हमने बना लिए आप चितर में देख सकते हो समकोन तिर्भुज ABC एक दिया है, टेन ए, मतलब कोण एक का जो टेन है, इसका मान है, आपका एक दिया है, तो सिद्ध करना है, टू साइन एंटू को से बराबर एक होता है, तो देखिए इसको हम हल करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे दिया है, चित्र में एक तिरभुज A, B, C है, सवाल में हाँ पर क्या दिया है, सवाल में हाँ पर दिया है, चित्र में एक तिरभुज A, B, C है, चित्र को देख करके लिख रहा हूं, चित्र में एक तिरभुज A, B, C है, चित्र में एक तिरभुज A, B, C है, जिसका कोन भी समकोन है, जिसका कोन भी क्या है, समकोन है, मतलब कौन भी 90 डिगरी का है तथा टेन ए सवाल में दिया है आप यहाँ पर देख सकते हो सवाल में दिया है टेन ए बराबर एक दिया है टेन एक अमान कित्ता दिया है यहाँ पर आप देख सकते हो तथा टेन ए बराबर यहाँ पर आपका एक दिया है अब तेन का सूतर क्या होता है तेन का सूतर होता है तेन ए तेन बराबर होता है मैंने सूतर आपको लिगवा है था सबसे पहले वीडियो में तेन बराबर होता है सम्मुक भुजा बटे सनलगने भुजा तेन ए बरावर होगा सम्मुक भुजा बटे सनलगन भुजा तेन का सुतर याद कर लो तेन बरावर होता सम्मुक भुजा बटे सनलगन भुजा बरावर का बरावर और इसका मान दिया यहाँ पर आपका एक अब टेन A का हुजागा आपका टेन A बराबर का बराबर सम्मुक भुजा किसकी भुजा कोण A का टेन निकाल रहा है इसका मतलब है कि कोण A की सम्मुक भुजा और कोण A यहाँ पर आपका यह है तो कोण A की सम्मुक भुजा तो कोण A की सम्मुख भुज़े लिग देंगे, यहां पर हम BC, बटे का हुजाएगा बटे, सनलग ने भुज़ा, किसकी सनलग ने भुज़ा, कोण A की सनलग ने भुज़ा, मतलब कोण A से लगी हुज़ा, और कोण A की सनलग ने भुज़ा, मतलब कोण A से लगी हुज़ा, यहाँ पर आपकी क्या है? A, B है क्या है आपकी भुजा A, B है तो बटे में जागा सनलग ने भुजा हमें आपका A, B बराबर का बराबर और एक का जागा यहाँ पर आपका एक अब इसके बाद आप लोग देख सकते हो B, C बटे A, B बराबर यहाँ पर आपका एक दिया गया है तो एक को हम यहाँ पर के मान सकते हैं, यहाँ पर हम क्या मान सकते हैं के मान सकते हैं तो एक और बटे में भी हाँ पर हम क्या लिख सकते हैं एक लिख सकते हैं, तो एक बटे एक तो मतलब बीसी बरावर एक तो k में एक का गोन कर देंगे तो bc बराबर k कम k हो जाएगा bc बराबर हो जाएगा आपका k और a b के बराबर में भी एक है तो एक को भी हम k मान सकते है a b बराबर हो जाएगा k कम k a b बराबर हो जाएगा आपका k bc बराबर भी k और a b बराबर भी k BC का मान भी आ गया K और AB का मान भी किता आ गया K आ गया जहां K एक धन संख्या है K क्या है जहां पर K जो है प्रकार की क्या है धन संख्या है BC का मान भी आ गया K चितरे में हाँ पर हम पर देते BC का मान किता आ गया BC का मान आ गया हाँ पर आपका K और इसके साथ साथ आप देख सकते हो A B, A B का मान भी आपका K है A B का मान भी हाँ पर कहा है A B है A B का मान भी हाँ पर आपका K है अब इसके बाद हमारे पास A B का मान तो पता चल गया की K है और B C का मान भी पता चल गया की की है K है लेकिन हमको AC का मान नहीं पता तो हम अब AC का मान निकालेंगे AC का मान केसे निकालेंगे जब कभी भी समकोंड तिर्भुज में दो भुजाओं के मान दिये हो और तीसरी भुजा का मान ग्याद करना हो तो पाइथागोरस प्रम्मे लगा जाता है कौन सा परमे लगा जाता है, पाइथागोरस परमे लगा जाता है, तो अब हम तिर्भुज A, B, C में पाइथागोरस परमे लगा देंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, आप देख सकते हो, तिर्भुज A, B, C में पाइथागोरस परमे से, तिर्भुज A, B, C में हम के लगा पाइथागोरस प्रम में लगा देंगे, क्या लगा देंगे, पाइथागोरस प्रम में लगा देंगे, पाइथागोरस प्रम में क्या होता है, ये संकोर्ण तिरिबुज में सबसे बड़ी वाली जो भुजा होती, इसको हम कर्ण बोलते हैं, इस भुजा को हम बोलते हैं, ये कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन अधार का वर्ग कर्ण का वर्ग कर्ण का वर्ग मतलब AC का वर्ग कर्ण यहाँ पर आपका AC है तो कर्ण का वर्ग मतलब यहाँ पर आपका क्या हुआ है कर्ण का वर्ग मतलब AC का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन अधार का धन, अधार का वर्ग, अधार का माहन कितना दिया हुआ है, अधार का माहन है आपका BC दिया हुआ है, अधार का वर्ग मतलब यहाँ पर हो जाएगा आपका, धन, अधार का वर्ग, अधार का माहन है आपका BC है, मतलब की BC का वर्ग, करेंड का वर्ग बरावर लंब का वर्ग अधार का वर्ग आपका हो जाएगा अब AC का मान हमको नहीं पता तो AC की घाद दो को जाएगा AC की घाद दो बराबर का बराबर यहाँ पर AB की AB लिखा हुए AB का मान कितना है यहाँ पर आप देख सकते हैं AB का मान है यहाँ पर हमारा K है AB का मान यहाँ पर हम कितने रख देंगे के रख देंगे यहाँ पर घाद दो तो केकी भी घाद दो जाएगा धन कहोगे धन यहाँ BC रिखा हुआ है और BC का मान भी हाँ पर हमारा के है तो BC का मान भी हम कितने रख देंगे के रख देंगे यहाँ पर घाठ दो तो यहाँ पर भी आपका घाठ दो हो जाएगा A, B कमान रखड़ देंगे यहाँ पर हम कै B, C कमान भी रखड़ देंगे आप देख सक면 आप देख सकते हो AC की घाद दो को जाएगा AC की घाद दो बराबर का बराबर यहाँ पर 1K की घाद दो और 1K की घाद दो 1 लड़का और 1 लड़का दो लड़का मतलब कि 1K की घाद दो और 1K की घाद दो 2K की घाद दो हो जाएगा अब AC घाद 2 को जाएगा AC की घाद 2 बराबर का बराबर दो केकी घाद 2 जो लिखा है दो केकी घाद 2 लिख दिया मैंने यहाँ पर मैं करणी लगा दूँगा और इसके उपर लगा दूँगा मैं वर्ग क्योंकि वर्गे से कर्णिनी कर जाती है और उतने का उतने ही प्राप्ट हुआएगा मतलब दो केकी घाद दो को हम कर्णिनी के अंदर दो केकी घाद दो और उसकी हुल घाद दो की रुप में लिख सकते है वर्गे से कर्णिनी कड़ जाती रूतने का उतनी बसता है अब इस तरब भी बर्ग आगे इधर के वर्गे से इधर का वर्ग कड़ गया तो AC बरावर AC का AC बरावर बर्ग बर्गे से बर्ग कड़ गया कर्णिनी के अंदर दो केकी घाद दो बचा कर्णिनी के अंदर कितना बचा दो केकी घाद दो बचा AC बराबर आगे कर्णिनी के अंदर दो केकी घाद दो आगया AC बराबर कर्णिनी के अंदर दो केकी घाद दो आगया आप लोग आपर देख सकते हो AC बराबर कर्णिनी के अंदर दो केकी घाद दो आगया के की खाथ 2 है मतलब कि वर्ग इससे करनी कड जाएगी और के करनी के बाहर आजाएगा तो के करनी के बाहर आ गया और करनी के अंदर सिर्फ 2 बचा करनी के अंदर सिर्फ कितना बचा 2 बचा मतलब AC का हो कि AC बरावर का बरावर के करनी 2 बचा AC बरावर K करणी दो यह हो कि हमारा AC का मान निकल गया AC का मान कितना आ गया AC का मान आ गया हाँ पर हमारा K करणी दो AC का मान कितना आ गया आप देख सकते हो AC का मान AC का मान हमारा कितना निकल गया K करणी दो निकल करके आ गया AC का मान है ना हम को सवाल वाले ने बोलो था, की सिध्ध कीजिए, की दो साइन इन्टू कोस E बराबर एक होता है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, अब यहाँ पर हम क्या लिख गे की लिख देंगे, हें हम लिख देंगे,ада हेंadia देखेंगे, इसकी निचे, यहाँ पर हम को sign A का मान नहीं पता और close A का मान भी नहीं पता था अब हम sign A का मान निकालेंगे और close A का मान भी निकालेंगे तो हम पहले sign A का मान निकालेंगे, sign A का मान निकालेंगे, sign A बराबर और sign का सुद्र के होता है, sign बराबर होता है, सम्मुक भुजा बटे कर्ण SIN के उसंदूर आद रखना है SIN बराबर होता है सम्मक भुजा बटे कर्ण होता है SIGN A होने में e को बराबर सम्मक भुजा कर आक होजा कर कों a के सम्मक भुजा कर आक हमारी Yes है बटे का हो गया बटे कर्ण ने लिखा हुआ है कर्ण ने का मान कितना है कर्ण कर्ण कमान कितना है अब साइन एक हो जाए का है साइन ने बराबर कर-बर बीसी का मान हमने कितने निकाले थे? बीसी का मान, आप लोग देख सकते हो, यह, बीसी, बीसी बराबर है हापर हमने के निकाल के लेकर आये है, तो बीसी का मान कितने रख देंगे हापर हम, बीसी का मान है हापर हम रख देंगे के, बटे का हो गया बटे, और एसी का मान कितना आहां पर आप दिख सकते हो AC बराबर K करणी 2 हमने निकाल के लेकर के आये है AC का मान के तरक देंगे AC का मान रख देंगे हाँ पर हम K करणी 2 ऊपर के K से नीची का के कड गया Sign A का हो गया Sign A बराबर कर बराबर ऊपर उपर कुछ नहीं बचा मतलब एक बचा तो यहाँ पर हम लिखेंगे सूतर में कोस ए बराबर, कोस ए बराबर, और कोस ए बराबर क्या होता है, कोस का सूतर क्या होता है, कोस का सूतर में आप लोग को लिखवा है था, कोस बराबर होता है, सनलग ने भुजा बटे कर्ण, कोस बराबर क्या होता है, कोस बराबर होता है सलग ने भुझा मतलब कोण A से लगी हुई भुझा और कोण A की सलग ने भुझा यहाँ पर आपकी A B है कितनी यहाँ पर आपकी A B है कोण A की सलग ने भुझा कमान कितना रख देंगे हाँ पर हम आप लोग देख सकते हो कोणे की सनलक नभुज़ो का मान रख देंगे हापर हम AB बटे का हो गया बटे और कर्ण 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 क तो कोस एक अमान किता आ गया आप देख सकते हो सूतर में सूतर में देख सकते हो कोस ए बरावर आ गया आपका एक बटे करणी दो कोस ए बरावर किता आ गया एक बटे करणी दो आ गया अब समीकरण ए समीकरण ए हापर हमारा क्या देखिए समीकरण ए हापर हमारा है समीकरण यहाँ पर हमारा है, two sign a into cos a बरावर एक, तो इस सम्मीकरण a का अब हम left hand side ले लेंगे, क्या ले लेंगे हाँ पर हम left hand side, बरावर के इस तरफ बाले पद को हम left hand side कहते हैं, और बरावर के उस तरफ बाले पद को हम right hand side कहते हैं, तो बरावर के इस तरफ बाले पद को हम left hand side कहत पर तो यहाँ पर हमने यह लिख दिये समिकरण A से लेफ्ट हेंड साइड लेने पर लेफ्ट हेंड साइड बराबर और लेफ्ट हेंड साइड का मान किता दिया है यह देखिए लेफ्ट हेंड साइड का मान दिया है टू साइन एंटू कोस ए तो यहाँ पर लेफ्ट हेंड सा कहो गया दो गुड़ा, साइन एक का मान कितना है, यहाँ पर हमने साइन एक का मान कितना निकाले थे, साइन ए बराबर है एक बटे करनी दो, तो साइन एक का मान कितना रख देंगे, साइन एक का मान रख देंगे एक बटे करनी दो, इंटु को जाएगा इंटु, कोस ए, कोस ए बराबर है एक बट्टे कर्णी दो, तो को से का माने हाँ पर हम रख देंगे एक बट्टे कर्णी दो, बराबर का बराबर, दो गुडित एक गुडित एक, दो एक कम दो और दो एक कम हो जागा है हाँ पर आपका दो, बट्टे का जाएगा बट्टे, कर्णी दो इंटू कर बटे में बचा आपका दो अब ऊपर के 200 नीचे के 2 कड़ गया यहाँ पर सिर्फ एक बचेगा एक और राइट हैंड साइड में आप देख सकते हो यहाँ पर भी एक है मतलब कि हमने इसको हल करे तो यहाँ पर एक निकल करके आ गया हना मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड का हमान हैं पर आपका एक आगे मतलब left hand side और right hand side दोनों क्या है बराबर है मतलब हमको क्या सिद्ध करना था two sign a into cost a बराबर एक सिद्ध करना था हमने सिद्ध कर दिये two sign a into cost a बराबर एक इत्ती सिद्धम ये हमारा होगे हाँ पर सवाल approved धन्यवाद जय हिंद जय भारत